Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग, हैप्पी मकर संक्रांति आप सबको। अब आज बात करेंगे अपन औद्योगिक क्रांति के बारे में। औद्योगिक क्रांति के दो चरण हैं। पहला चरण है 1770 से 1850 और दूसरा चरण है 1850 से 1900 का। प्रथम चरण में अपन ब्रिटेन, फ्रांस, हॉलैंड, बेल्जियम का मानते हैं और द्वितीय चरण जो है अमेरिका, जर्मनी, इटली और जापान का। ये ओवरव्यू है। ओवरव्यू आप यहाँ पे देख लीजिए। आज जो चैप्टर है उसके अंदर मैं वैसे भी आपको मेन मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगा जिससे औद्योगिक क्रांति का ओवरव्यू आपके दिमाग में आ जाए। विस्तृत पढ़ने के लिए तो आपके पास बहुत सारी बुक्स होगी, तो उनमें से पढ़ लीजिएगा। इसकी pdf मैं आपको वीडियो के बाद अपलोड कर दूंगा, तो वो आप डिस्क्रिप्शन से downlod कर लीजिएगा। देखिए, औद्योगिक क्रांति का मतलब क्या होता है, सबसे पहले ये जानना जरूरी है। औद्योगिक क्रांति का मतलब होता है अचानक से अचानक से उत्पादन में व्यापक वृद्धि हो जाना, कारखानों का स्थापित होना और मशीनों का यूज़ होना। पहले जो लोग हाथों से काम करते थे, हाथों से कच्चे धागे बनाते थे, स्पिनिंग, जिनिंग वगैरह, इन सब के लिए मशीनें आने लग गई। एक साथ बहुत सारे धागे उत्पादित होने लगे, बहुत सारी मिलें जो है वो बनने लगी। तो ये सब औद्योगिक क्रांति कहलाती है। औद्योगिक क्रांति से आशय है कि उत्पादन की पद्धति में व्यापक परिवर्तन, विशिष्ट अर्थों में कारखाना पद्धति की शुरुआत, मशीनों के द्वारा उत्पादन, शक्ति चालित मशीन, अधिकाधिक मुनाफे को ध्यान में रख रखकर उत्पादन इत्यादि। <coughs> तो ये आपको ओवरव्यू पता चल गया होगा कि औद्योगिकरण का मतलब क्या है एक्चुअली। तो औद्योगिकरण का मतलब यही है कि जब पहले लोग हाथों से काम करते थे, मैन पावर बहुत ज़्यादा लगता था, समय बहुत ज़्यादा लगता था, उत्पादन बहुत कम होता था, वहीं अब मशीनों का यूज़ होने लग गया और मशीनों का यूज़ होने की वजह से जो उत्पादन भी है बहुत ज़्यादा हो गया और अच्छी गुणवत्ता वाले जो है धागे और ये सब चीज़ें बनने लगी। औद्योगिक क्रांति परिवर्तनों की एक श्रृंखला है और यह सतत चलने वाली प्रक्रिया है। सर्वप्रथम लुई ब्लां नामक समाजवादी विचारक ने मुहावरे के तौर पर इस शब्द का प्रयोग किया था। ठीक है दोस्तों, औद्योगिक क्रांति ने न केवल आर्थिक जीवन में क्रांतिकारी परिवर्तन किया, बल्कि सामाजिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक जीवन में भी व्यापक तौर पर परिवर्तन किया। कैसे? जैसे कि पहले गांवों में ग्रामीण जनता रहती थी, वो सब जातिवाद से ग्रस्त थी, तो वो लोग शहरों की तरफ बढ़ने लगे जहाँ पे बड़ी बड़ी मिलें और फैक्ट्रियाँ थी। तो वहाँ पे लोगों को सब जगह, भले वो किसी भी जाति का हो, एक साथ रहना पड़ता था। तो इससे सांस्कृतिक जीवन में, सामाजिक जीवन में उनके परिवर्तन आया। और पहले क्या होता था कि मैन पावर बहुत ज़्यादा लगता था, गांव में कृषि कृषि पे ज़्यादा जोर दिया जाता था, वहाँ से लोग हटे, वहाँ से लोग आके उद्योग धंधे जो कि शहरों में पनप रहे थे वहाँ पे लोग जाने लगे।
तो इस तरीके से सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक, सांस्कृतिक जीवन में सब में परिवर्तन हुआ। अब बात करते हैं कि ये जो क्रांति है, ब्रिटिश औद्योगिक क्रांति, सबसे पहले के कारण क्या थे। एक तो कृषि क्षेत्र में परिवर्तन, जैसा कि अठारहवीं शताब्दी जो है उसके पूर्वार्ध में कृषि क्षेत्र में कई महत्वपूर्ण परिवर्तन दिखाई पड़ते हैं। अब ये क्या क्या हो सकते हैं, जैसे कि सबसे पहले बाड़ाबंदी, यानी कि बड़े बड़े कृषि फार्म्स जो हैं वो वहाँ पे विकसित हुए। बीज बोने की यंत्र, क्योंकि अब वैज्ञानिक पद्धति से यंत्र और मशीनें वगैरह बनने लग गई थी, तो अब पहले हाथों से बोते थे लोग, अब हाथों से बोने की ज़रूरत नहीं पड़ी और यंत्र चल गए। फसलों की अदला बदली कर कृषि, यहाँ पे बहुत सारे वैज्ञानिक पद्धति आ गई थी एग्रीकल्चर की, कि किस किस मौसम में कौन सी फसल लेनी है, कौन सी नहीं लेनी है, इस तरीके की पद्धतियाँ, जिससे उत्पादकता में वृद्धि हुई और अतिरिक्त उत्पादन ने क्रांति का मार्ग प्रशस्त किया। क्रांति का कहना भी यही है कि व्यापक रूप में बहुत ज़्यादा उत्पादन कर देना, ठीक है। चलिए, जनसंख्या वृद्धि। अठारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में जनसंख्या में तीव्र वृद्धि हुई। क्यों? क्योंकि पहले क्या होता था कि खाद्यान्न वगैरह इतने उपलब्ध नहीं होते थे, अब खाद्यान्नों में व्यापक वृद्धि हो गई और अधिक अधिक फसलें उगने लगी, तो लोगों की जनसंख्या जो है वो बढ़ेगी, ऑब्वियस सी बात है। इसका मुख्य कारण था खाद्यान्नों की उपलब्धता, चिकित्सा में सुधार। इसी अवधि में यूरोप में लगभग 19 शहरों की आबादी दुगुनी हो गई, जिसमें 11 शहर ब्रिटेन के थे। मतलब ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति के फलस्वरूप जनसंख्या में बहुत ज़्यादा वृद्धि हुई। इससे मांग में वृद्धि हुई और श्रमिकों की उपलब्धता इत्यादि लाभ हुए। क्यों? क्योंकि गाँव से शहरों की ओर पलायन हुआ, वहाँ पे कृषि की तकनीकें वगैरह, ये मशीनें वगैरह सब कुछ अवेलेबल होने लगी, तो जनसंख्या की में बहुत ज़्यादा वृद्धि हुई। व्यापार, पुनर्जागरण के बाद वैश्विक व्यापार के युग की शुरुआत हुई। अठारहवीं सदी तक इसका सर्वाधिक लाभ ब्रिटेन में हुआ। क्योंकि ब्रिटेन में क्यों हुआ? क्योंकि हम जानते हैं कि ब्रिटेन उस समय पे सबसे ज़्यादा शक्तिशाली सैन्य शक्ति रखता, वो नौ सेना शक्ति रखता था, तो उनके पास कई प्रकार की नावें और जहाज़ थे जो कि सुदूर देशों में जा जा के व्यापार करने की क्षमता रखते थे। इसलिए इनके व्यापार में बहुत ज़्यादा लाभ हुआ, सर्वाधिक लाभ हुआ, क्योंकि दूर सुदूर क्षेत्र जो थे वो भी इनसे कनेक्ट में हुए, कांटेक्ट में आए और यहाँ पे इनसे व्यापार अच्छी तरीके से ये करने लगे। उसी दौरान भारत से भी इन्होंने व्यापार किया।
ब्रिटेन में बड़ी मात्रा में पूंजी का संचय तथा उपनिवेशों की स्थापना ने औद्योगिकरण का में आधार का कार्य किया। ठीक दोस्तों, व्यापारिक क्रांति का बात करें तो सोलहवीं से अठारहवीं शताब्दी के बीच यूरोप में व्यापार के क्षेत्र में विभिन्न महत्वपूर्ण परिवर्तन हुए, जैसे कि सुदूरवर्ती व्यापार, जैसे कि मैंने आपको बता दिया, क्योंकि ब्रिटेन में सबसे शक्तिशाली नौसेना थी, इसलिए वो सुदूर क्षेत्रों में जा जाकर अपना व्यापार करने में क्षमता रखती थी। समुद्री मार्गों से व्यापार, बैंकों की स्थापना, इस वजह से बैंकों की भी बहुत स्थापना हुई हुई वहाँ पे, व्यापारिक कंपनियों की स्थापना, और इन अर्थों में व्यापारिक क्रांति का शब्द प्रयोग किया जाता है। क्या क्या हो सकते हैं? सुदूरवर्ती व्यापार, समुद्री मार्गों से व्यापार, बैंकों की स्थापना और व्यापारिक कंपनियों की स्थापना। ये जो है क्रांति, ये जो व्यापारिक क्रांति जो है, इन शब्दों में प्रयोग किया जा सकता है। चौथी बात, परिवर्तन की बात करेंगे तो परिस्थितियों के अनुसार परिवर्तन के क्षेत्र में भी क्रांतिकारी परिवर्तन हुए। ब्रिटेन के सभी प्रमुख शहरों को नहरों से जोड़ा गया। अठारहवीं शताब्दी ईस्वी तक 4000 मील नहरों का निर्माण हुआ और उन्नीसवीं सदी के पूर्वार्ध में पक्की सड़कें, जिनको मैकडेम कहा गया, रेलवे का और रेलवे का प्रयोग भी हुआ। यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि 1803 में सर्वप्रथम लिवरपूल से मैनचेस्टर के बीच रेलवे का व्यावसायिक संचलन जो है प्रारंभ हुआ। ठीक है दोस्तों, परिवहन से औद्योगिक क्रांति के लिए परिवर्तन, परिवहन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, हम जानते हैं। परिवहन होगा तभी एक देश दूसरे देश से संपर्क में आएगा। चलिए, पांचवा जो है राजनीतिक स्थिति। देखिए दोस्तों, वहाँ पे जो राजनीतिक स्थिति थी वो काफ़ी स्थायित्व के दौर में थी, तो वो लोग क्या है कि व्यापारियों का पूर्णतया साथ देते थे। ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि राजनीति से उनको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, वहाँ पे शासक वर्ग जो है बिल्कुल सही था। यूरोपीय राष्ट्रों की तुलना में ब्रिटेन राजनीतिक रूप से स्थिर रहा। एक समान प्रशासनिक व्यवस्था, मुद्रा, कानून के प्रचलन में आर्थिक गतिविधियों के विकास में योगदान दिया। सरकारी नीतियों ने भी उत्प्रेरक का कार्य किया, जैसे कि उपनिवेश की स्थापना, अहस्तक्षेप की नीति, मुक्त व्यापार की नीति। तो ये कुछ पॉइंट्स थे जिसके द्वारा राजनीतिक जो वहाँ पे शासक वर्ग था वो व्यापारियों को परेशान नहीं करता था। अहस्तक्षेप की नीति उनकी सबसे अच्छी थी, इसी वजह से जो है वहाँ पे ये कंपनियाँ विकसित हुई और इन्होंने दूसरे देशों से व्यापार अपनी तरीके से मुक्त व्यापार किया। सामाजिक स्थिति, ब्रिटिश समाज यूरोपीय समाज की तुलना में कई गुना अर्थों में प्रगतिशील रहा है। वहाँ पे समाजवाद नाम की ऐसी चीज़ नहीं थी, सभी लोग मिलजुल कर एक दूसरे का साथ देकर रहते थे। राजतंत्र से लोकतंत्र की ओर संक्रमण, लोकतांत्रिक प्रक्रिया के मध्य निम्न वर्ग को समाहित किए जाने संबंधित कार्य इत्यादि शांतिपूर्वक संपन्न हुए। इसी प्रकार आर्थिक फायदे के लिए व्यापारियों के साथ जमींदारों ने भी उद्योग में निवेश किया। जैसे कि जमींदार अपने यहाँ थे भारत में, वैसे इस तरीके से शोषण नहीं करते थे वो लोग। अधिकांशतः अन्य राज्यों में यह विलासिता युक्त जीवन जी रहे थे। तो मतलब ये है कि यूरोप में, यूरोपीय राज्य जो थे वहाँ पे जिस तरीके से ज़मींदार और ये इनके बीच में, कृषक वर्ग के बीच में बहुत ज़्यादा दूरी थी, वैसी दूरी ब्रिटिश समाज में और वहाँ पे नहीं थी। आर्थिक कारण देखिए, सबसे पहले बैंकिंग ढांचा, वहाँ पे ऋण देने के लिए हर समय बैंक जो है उपलब्ध थे। मतलब बैंकों की स्थापना बहुत पहले हो चुकी थी। मतलब सोलह सौ पचानवे ईस्वी में आप इमेजिन कर सकते हैं, सिर्फ सोलह सौ पचानवे ईस्वी में बैंक ऑफ इंग्लैंड की स्थापना हो गई थी। मतलब वो कितने विकसित हो गए थे हमसे बहुत पहले। तथा 1800 तक लगभग 300 क्षेत्रीय बैंक ब्रिटेन में सक्रिय थे। प्राकृतिक संसाधनों की उपलब्धता, वहाँ पे लोहा और कोयले की बहुत ज़्यादा उपलब्धता थी और इसी कोयले की वजह से और इसी लोहे की वजह से वहाँ पे मशीनें और इंजन, भाप के इंजन वगैरह ये बने, जिसकी वजह से उत्पादकता में और वृद्धि आई और औद्योगिक क्रांति और ज़्यादा हुई। बड़ी मात्रा में पूंजी की उपलब्धता, क्योंकि ये लोगों के पास टेक्निक्स वहाँ पे अवेलेबल थी, इसलिए ये सुदूर देशों से व्यापार करते थे, तो पूंजी की मात्रा इनके पास पहले से बहुत ज़्यादा उपलब्ध थी। तकनीकी कारण की बात करें तो <coughs> सॉरी, तकनीकी विकास में ने औद्योगिक परिवर्तनों को व्यवहारिक रूप प्रदान किया। ब्रिटेन के डर्बी परिवार ने लोहे को मनचाहा आकार देने की तकनीक का विकास किया। प्रथम चरण में सर्वाधिक विकास कपड़ा उद्योग में देखा गया था, जैसा कि मैंने आपको बताया था। वहाँ पे बहुत सारी मिलें स्थापित हुई थी और मेन पावर से बहुत ज़्यादा यहाँ पे मशीनों से कार्य किया गया, तो वो ज़्यादा फास्ट और ज़्यादा अच्छा कार्य करती थी। स्पिनिंग जेनी हारग्रीव्स के द्वारा, वाटर फ्रेम आर्कराइट के द्वारा, पावर लूम कार्टराइट के द्वारा, फ्लाइंग शटल जॉन के के द्वारा और जेम्स वाट ने जो है उद्योगों में इंजन का प्रयोग किया, अपन जानते हैं। सबसे पहले भाप इंजन का आविष्कार इन्होंने किया था। स्टीफेंसन, रेलवे में इंजन का प्रयोग स्टीफेंसन ने किया, ठीक है। पहले उद्योगों में हाथों से लोग धागे वगैरह बनाते थे। जैसे जेम्स वाट का इंजन आया वो बहुत ज़्यादा तेज़ी में हुआ और एक साथ बहुत सारी मिलें स्टार्ट हुई और ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादकता में भी वृद्धि हुई। अब बात करेंगे औद्योगिक क्रांति के परिणाम की। तो परिणाम सबसे पहले आर्थिक परिणाम, जैसे कि हम जानते हैं कि उत्पादन में, उत्पादन की जो पद्धति है उसमें परिवर्तन हुआ। जो भी उद्योग थे उनके अंदर मशीनों का प्रयोग हुआ। कृषि में मशीनों का क्रांतिकारी बदलाव आया। परिवहन के क्षेत्र में क्रांतिकारी बदलाव आया, जैसा कि मैंने आपको पहले ही ये सारी बातें बताई हैं। शहरों की संख्या में वृद्धि, क्योंकि औद्योगिक धंधे, मिलें, फैक्ट्रियाँ वगैरह जो है वो शहरों में स्थापित हुई, तो लोग जो है गाँव से शहरों की ओर पलायन करने लगे। तो इन इसलिए क्या है कि उनको उद्योग उद्योग व्यापारियों को, मजदूरों को भी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हुई, उनको आसानी से मजदूर और सस्ते दामों पर मजदूर उपलब्ध हुए।
औद्योगिकरण के जहाँ एक और रोजगार के अवसर सृजित हुए, वही दूसरी तरफ प्रतिस्पर्धी उद्योग जो है बंद हुए। जैसे कि अब जो है लोग पहले घरों में कुटीर उद्योगों में काम करते थे, धागे वगैरह बनाते थे, वो सारे बंद हो गए क्योंकि अब बड़ी बड़ी मिलें शुरू हो गई। पहले लोग छोटे मात्रा में खेती करते थे, वो बंद हो गए क्योंकि बड़े बड़े फार्म फार्म हाउस फार्म्स जो है वो स्थापित हुए। बेरोजगारों की संख्या भी बढ़ी क्योंकि जो कुटीर उद्योग घर पे करते थे लोग, वो अब बंद हो गए, तो अब बेरोजगारों की संख्या में बढ़ोतरी हो गई। शहर रोजगार के प्रमुख केंद्र के रूप में स्थापित हुए। सामाजिक परिणाम की बात करेंगे तो उद्योगपति एवं श्रमिकों के रूप में समाज में दो वर्गों का अब उदय हुआ। संसाधन पर नियंत्रण के कारण उद्योगपतियों का बेहतर जीवन स्तर हुआ। मजदूरों की दयनीय दशा, जैसे कि कम वेतन हुआ, रोजगारों की असुरक्षा, निम्न स्तरीय आवास में वृद्धि जो हुई और वहाँ पे जो लोग गाँव से आने लगे उनको बहुत कम वेतन दिया जाता था, तो इसलिए उनकी स्थिति जो है वो बहुत दयनीय थी और वो उनको सबको एक जैसे कच्ची बस्तियों में रहना पड़ा, इसलिए वहाँ पे कच्ची बस्तियों की प्रॉब्लम भी बहुत ज़्यादा शुरू हुई। महिलाओं और बच्चों का विशेष तौर पर शोषण हुआ। क्यों? क्योंकि जहाँ पुरुष ज़्यादा वेतन में काम करते थे वहाँ महिलाएँ बहुत बहुत कम वेतन में और बच्चों बच्चे भी बहुत बहुत कम वेतन में कार्य करने के लिए तैयार थे, तो इनका सबसे ज़्यादा शोषण हुआ। रोजगार की तलाश में बड़ी संख्या में ग्रामीण क्षेत्र ग्रामीण क्षेत्रों से शहरों की ओर लोगों का स्थानांतरण हुआ, ये मैं बहुत बार आपको बता चुका हूँ। भावनात्मक संबंधों एवं रक्त संबंधों से अधिक अब क्या हुआ, व्यावसायिक संबंधों को महत्व दिया जाना लगा। अगर आप अच्छी तरीके से और ज़्यादा कार्य कर रहे हैं तो ही आप हमारी फैक्ट्री में टिक सकते हैं, वरना आपको बाहर निकाल दिया जाएगा। ऐसी सोच व्यापारियों की हो गई थी। भले ही सामने वाले श्रमिक की कितनी ही दयनीय स्थिति क्यों ना हो, उसकी मदद नहीं की जाती की जाती थी जब तक कि वो सही तरीके से कार्य ना करें। उपभोक्ता वस्तुओं की व्यापक स्तर पर उपलब्धता, तो ये सामाजिक परिणाम हुए। राजनीतिक परिणाम की बात करेंगे तो ब्रिटिश राजनीति में महत्वपूर्ण परिवर्तन दिखलाई पड़ता है, जैसे कि लोकतांत्रिक सुधारों के लिए सरकारों पर दबाव बनाया गया। 1832 के संसदीय अधिनियम द्वारा ब्रिटिश राजनीति के मध्य में मध्यम वर्ग जो था उसको महत्वपूर्ण स्थान दिया गया। श्रमिकों के द्वारा भी राजनीतिक अधिकारों के लिए चार्टिस्ट आंदोलन जो है वो स्टार्ट हुआ। उन्नीस उन्नीसवीं सदी के उत्तरार्ध में विभिन्न संसदीय अधिनियमों के द्वारा श्रमिकों को लोकतांत्रिक प्रक्रिया में समाहित किया गया और संसदीय में संसदीय राजनीति में हाउस ऑफ कॉमन्स के महत्व को वृद्धि हुई।
विचारधारा के स्तर पर बात करें तो औद्योगिक क्रांति के पश्चात उदारवादी विचारधारा लोकप्रिय हुई। राजनीतिक क्षेत्र में इसमें लोकतांत्रिक संस्थाओं का समर्थन किया, वहीं आर्थिक में हस्तक्षेप नीति का शुरुआत हुई, वो मैंने आपको पहले ही बता दिया है। इसे लेसिस फेयर कहा गया। हस्तक्षेप की नीति इसलिए क्योंकि सरकार को डायरेक्टली व्यापारियों से मुनाफा होता था, इसलिए वो व्यापारियों को परेशान नहीं करती थी। श्रमिकों की दयनीय दशा के कारण समाजवादी विचारधारा की नींव पड़ी। रॉबर्ट ओवन जैसे प्रारंभिक समाजवादियों ने श्रमिकों की दशा में सुधार के लिए कदम उठाए। रॉबर्ट ओवन, ध्यान रखिएगा, प्रारंभिक समाजवादियों को काल्पनिक समाजवादी भी कहा जाता है। औद्योगिक क्रांति के पश्चात उपनिवेशों पर नियंत्रण या साम्राज्यवाद को न्यायोचित ठहराने के लिए सिद्धांतों का निर्माण किया, जैसे जैसे रूडयार्ड किपलिंग अपन जानते हैं, ने श्वेत व्यक्तियों पर अधिभार, वाइट मैन बर्डन नामक सिद्धांत प्रस्तुत किया। असभ्य लोगों का तथाकथित सभ्य लोगों के साथ के द्वारा सभ्य बनाने का ईश्वरीय दायित्व। तो दोस्तों <clears throat> ये विचारधारा के स्तर थे, क्योंकि वहाँ पे जो ये कमज़ोर वर्ग थे उनकी संख्या में बढ़ोतरी हुई, इसलिए जो समाजवादी थे वो उनको देखकर उनके ऊपर दया करते थे और दया करने की वजह से वो अलग-अलग बुक्स लिखने लगे, किताबें लिखने लगे कि इनकी कैसी दयनीय स्थिति है और इनके लिए वहाँ पे जो है औद्योगिक क्रांति के दौरान जो ये बेरोजगारी वगैरह और श्रमिक वर्ग की बढ़ोतरी हुई और इस तरीके से लोग जो विकसित हुए उनको सही राह पर दिखाने के लिए इन लोगों ने लड़ाई लड़नी स्टार्ट हुई। तो ये इनकी औद्योगिक क्रांति के कुछ जो है नकारात्मक तथ्य भी हैं। जहाँ सकारात्मक है वहाँ नकारात्मक भी होता ही है। अन्य औद्योगिक क्रांति जैसे कि औद्योगिकरण, जैसे जर्मनी में राज्य एवं बैंक की महत्वपूर्ण भूमिका, रसायन एवं बिजली उद्योग का बड़े पैमाने पर विकास, रूस औद्योगिकरण में विदेश पूंजी की भूमिका, पश्चिम रूस का सर्वाधिक औद्योगिकरण, भारी उद्योगों पर बल, रूस में भारी उद्योगों पर बल दिया गया था, जैसे कि ब्रिटिश में छोटे-छोटे उद्योगों से शुरुआत हुई थी, वैसे रूस में भारी उद्योगों पर ज़्यादा बल दिया गया। रूस की क्रांति के पश्चात औद्योगिक विकास, नियोजित औद्योगिक विकास। जापान औद्योगिकरण में राज्य, राज्य के द्वारा उद्योगों में निवेश हुआ, कुछ महत्वपूर्ण परिवारों का उद्योग में नियंत्रण था और औद्योगिक विकास बहुत हद तक आयात पर निर्भर करता था। ठीक है दोस्तों, तो ये, ये अन्य औद्योगिकरण में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो ब्रिटिश औद्योगिक, ये जो औद्योगिक क्रांति है, औद्योगिकरण जो ब्रिटिश ब्रिटेन में हुआ वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। और क्यों हुआ, कैसे हुआ, ये मैंने आपको बताया। वहाँ पे पहले से लोहा और कोयले की प्रचुर मात्रा में उपलब्धता थी। वहाँ की नौसेना जो कि दूर दूर तक व्यापार करने में सक्षम थी, भारत से व्यापार, अमेरिका से व्यापार और सभी जगहों से लगभग लगभग ब्रिटेन ने अपने व्यापार स्थापित किए। और इस वजह से क्या है कि औद्योगिक क्रांति का जो व्यापक असर हुआ वो ब्रिटिश औद्योगिक क्रांति से अपन देख सकते हैं। तो दोस्तों ये था औद्योगिक क्रांति का चैप्टर और इसके अंदर बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो थे, जो सीधे सीधे क्वेश्चन आते हैं, वो मैंने आपको बता दिए। इसके अलावा विस्तृत तो आप बुक से पढ़ लीजिएगा। ये ओवरव्यू था ब्रिटिश औद्योगिक क्रांति का, जिससे आपको लगभग सब कुछ समझ में आ गया होगा कि इसके क्या परिणाम थे, क्या प्रभाव थे, किसके ऊपर क्या असर हुआ और किस तरीके से समाजवादी और वैज्ञानिक दृष्टिकोण जो है औद्योगिक क्रांति में मिला। तो दोस्तों नेक्स्ट जो चैप्टर है वो अपन नेक्स्ट वाले वीडियो में देखेंगे। Thank you so much.